हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ क्रिस्पी करारे क्रंची चाइनीज पकौड़े की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। बहुत ही सिंपल तरीके से ये बन जाता है, पसंद तो हर किसी को आता है। तो चलिए बनाते हैं चाइनीज़ पकौड़ा।
नमस्कार, मैं नीतू मिश्रा, मेरे YouTube channel Swad India swag India पे आपका स्वागत करती हूँ। मेरे YouTube channel को लाइक शेयर Subscribe करना न भूलें। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
चाइनीज़ पकौड़ा या भजिया बनाने के लिए जो मेन इंग्रेडिएंट है वो पत्ता गोभी। तो मैंने यहाँ पे एक पाव पत्ता गोभी को बारीक कट कर लिया है। अब इसी में डालेंगे बारीक कटा हुआ दो बड़े साइज के प्याज। साथ में मैं डालूंगी कद्दूकस किया हुआ गाजर। आप चाहे तो गाजर को बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। अब इसी में हरे धनिया का डंठल डालेंगे, जिससे आपके चाइनीज़ पकौड़े में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ में डालूंगी बारीक कटा हुआ हरा मिर्च एक, आधा कप शिमला मिर्च, उसे भी हम बारीक कट करके इसमें डाल देंगे। तो अभी मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च डाल दिया है। अब इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का दरदरा सा पेस्ट। अदरक और लहसुन डालने से चाइनीज़ भजिए में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप चाहे तो चॉप करके डालें या फिर पीस करके डालें, लेकिन अदरक और लहसुन ज़रूर डालें चाइनीज़ भजिए में। तो सब्जियों की बाइंडिंग के लिए अब इसमें हम डालेंगे मैदा। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच, दो चम्मच, तीन चम्मच और ये रहा चार, लगभग पाँच चम्मच मैंने इसमें मैदा डाल दिया है। अगर मुझे ज़रूरत लगेगा तो मैं आगे भी मैदा इसमें डाल सकती हूँ, लेकिन अभी हम इसमें डालेंगे साथ में कॉर्नफ्लोर। आपको अगर कॉर्नफ्लोर न मिले तो इसकी जगह अरारोट भी आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने इन सब्जियों में मैदा डाल दिया। अब इसमें डालूंगी लगभग तीन चम्मच बराबर कॉर्नफ्लोर। तो मैंने एक चम्मच डाल दिया, ये रहा दूसरा चम्मच और ये रहा तीसरा चम्मच कॉर्नफ्लोर। तो आप भी ज़रूर डालें ये कॉर्नफ्लोर। अब इसमें डालूंगी स्वादानुसार नमक। नमक डालने से सब्जियां पानी अच्छे से रिलीज कर देंगी और इसमें हमें पानी डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं लगेगा। तो चलिए अब इसे हम मिक्स कर लेते हैं। पहले इसमें डालेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा इसमें डालूंगी फूड कलर। आप चाहें तो फूड कलर स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हेल्थ के लिए ये बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। तो अभी इसमें हमने फूड कलर डाल दिया है। चलिए चाइनीज़ भजिया बनाने के लिए इस आटे को कर लेते हैं मिक्स सब्जियों के साथ।
तो सब्जियों के साथ इसे पहले हल्के हाथों से मिक्स करें। आप देखेंगे कि आपका सब्जी जो है वो नमक पाते ही पानी अच्छे से रिलीज करने लगेगा और आपका भजिया का जो मिक्सचर है बहुत ही अच्छे से तैयार हो जाएगा। ये देखिए, ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया है और मैंने इसमें एक बूंद भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो आप भी पहले अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स करें। अगर ज़रूरत लगे तो इसमें पानी डालें, वरना नहीं डालें। तो अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब ढक्कन लगाकर इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे और 10 मिनट बाद आपका आटा देखेंगे, मतलब चाइनीज़ भजी का मिक्स बहुत ही अच्छे से फूल के तैयार हो गया है। अब इसी में मैं डालूंगी काली मिर्च, वो भी कुटा हुआ। आपके पास अगर पाउडर है तो आप काली मिर्च का पाउडर भी इसमें डाल के इसे अच्छे से एक बार फिर से मिक्स कर लीजिए। तो अभी आपके चाइनीज़ भजिए के लिए मिक्स हो गया है तैयार। दूसरी तरफ गैस पे मैंने तेल गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। तो चलिए चेक करते हैं तेल हमारा गर्म है या नहीं। तो भजिया का जो मैंने मिक्स तैयार किया है उसे डालूंगी थोड़ा सा कढ़ाई में। और ये देखिए कितना अच्छा तेल हमारा गर्म है। अभी मैंने गैस का फ्लेम तेज कर रखा है। आपको इस भजिए को हाई टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है। पहले इसे हाई फ्लेम पे डालें, फिर थोड़ी देर बाद आप गैस के फ्लेम को कर दें मीडियम पे और इसे पकने दें। फिर उसके बाद इस भजिया को हम निकाल लेंगे। तो फटाफट हमने जो भजिया का मिक्स तैयार किया है उसे हाथों से छोटा-छोटा करके भजिया हम इसमें डाल देंगे, मतलब चाइनीज़ पकौड़े की। आप अपने हिसाब से साइज़ रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे छोटे-छोटे साइज़ में चाइनीज़ पकौड़े को अंदर डाल दिया है तेल में। बस इसे डालने के बाद थोड़ी देर तक हम पकने देंगे। जब ये एक साइड से अच्छे से पक जाएगा तब हम इसे चम्मच की सहायता से पलट देंगे और दूसरे साइड भी हम पकने देंगे, वो भी मीडियम फ्लेम पे। बस अलट-पलट करके इसे हम थोड़ी देर तक पकाएंगे। जब ये अच्छे से करारे क्रंची पक जाएंगे तो इसे हम तेल से बाहर निकाल लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो चलिए एक प्लेट लेते हैं और इसे हम निकाल लेते हैं। तो ये लीजिए, मैंने इसे निकाल लिया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। अब एक बार इसे निकालने के बाद हम गैस के फ्लेम को वापस से करेंगे तेज और हाथों में ढेर सारा बेटर लेके एकदम ठेले वालों की तरह इस तरह से इकट्ठे ही एक बार में ढेर सारा चाइनीज़ भजिए को हम तेल में डाल देंगे। मतलब जितना आपसे एक बार में हैंडल हो बस उतना ही भजिया आप कढ़ाई में डालें। और इसे भी हम तुरंत पलटेंगे नहीं, बस थोड़ी देर इसे पकने के बाद अलट-पलट करके एकदम गोल्डन ब्राउन होने देंगे।
तो आप चाइनीज़ भजिए को हाई टू मीडियम फ्लेम पे ही निकालें, तभी आपका चाइनीज़ भजिया पूरी तरह से क्रंची करारा तैयार होगा, एकदम मार्केट जैसा। तो लीजिए, तैयार है हमारा दूसरा बैच भी, इसे भी हम प्लेट पे निकाल लेंगे। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। तो चाइनीज़ भजिए को हम सर्व करेंगे सेजवान चटनी के साथ। ये देखिए कितना आकर्षक चाइनीज़ भजिया तैयार है। इसे मैं तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए एकदम मार्केट की तरह तैयार है हमारा चाइनीज़ भजिया, जैसे मार्केट वालों का खिंचा खिंचा बनता है ना, बिल्कुल वैसा ही। तो आप भी बनाएं, अपने परिवार को खिलाएं। स्वाद कैसा लगा इस चाइनीज़ भजिए का कमेंट में मुझे बताएं। और हाँ, रेसिपी अच्छी लगी चाइनीज़ भजिए की तो नीचे दिए गए लाइक बटन को ज़रूर दबाएं। मिलते हैं एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।